हालो गाईज, वेल्कम बेक टू माई चेनल लाइफ चैल टिप्स तो आज के इस वीडियो में बताऊंगी कि आप घर पर ही अपने हाथों पे रखो वाइट कैसे करें उसके लिए हमें चाहिए स्रिफ एक कॉल्गेट पेस्ट तो चलिए शुरू करते हैं अब हम कॉल्गेट पेस्ट तेंगे हमें वाइट केलर वाली कॉल्गेट पेस्ट चाहिए अब हम इसे अपने पूरे हाथों पे रगा देंगे इस तरह आप अच्छे से पूरे हाथ अपने कवर कीजिए जहां पर भी आपकी ब्लैक स्कीन हो जैसे कि आपके नी होते हैं या गर्दन आपकी काली हो गई हो वहाँ पर आप इसे यूज़ कर सकते हैं आपके अंड्राम्स अगर आपको ने भी वाइट करना है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं अब हम इससे दो मिनिट के लिए इसे ही शोर देंगे अब दो मिनिट हो गए हैं और इप एक ठोरा सा सुप गया है यानि कि पेस्ट अब हमें लेना है एक तूथब्रश जो भी आपके गर में वेस्ट तूथब्रश है आप वो यूज़ कीजिए और थोरा सा हम लेंगे यहां पर पानेंगे तो मैं तूथब्रश को थोरा से वा आपके आपकी जो भी डेड़ी स्कीन है वो अच्छे से निकल जाए आप अच्छे से इसे ब्रेश से रब कीजिए जैसे मैं दिखा रही हूँ ना आप एसे ही कीजिए आपकी उंगलियों पे जहां जहां भी ब्लैक इस्कीन है या पेरों पे गुतनों पे वहां आप इसे यूज़ कर सकते हैं ताकि आपकी इस्कीन एकदम वाइट हो जाए जिसे पहले थी आप इसे पाश मिनिट लग करेंगे इसे ही ब्रेश से थोड़ा थोड़ा पानी लेके आप इसे पाश मिनिट लग हम ये ब्रेश इसक्रब करेंगे अपने हाथ पर ये बहुत थी ये बहुत फायदेमंद है आप इसे एक बार जरू ट्राय कीजिए घर पर आपको तुरंत रेजल्ट मिलेगा मैं आपको अब भी लाइव डेमो दे रही हूं आपको अब भी मैं इसका रेजल्ट बताऊंगी पाच मिनिट हो गया है अब हम इसे सुखने के लिए रख देंगे जब तलकी पूरा सुख नहीं जाता तब मतलब हमें इसे रखना है कम से कम 10-15 मिनिटे से सुखने के लिए रखेंगे 10 मिनिट हो गए है अब ये पेस्ट का फेस्ट पेक अब सुख के तयार है मेरा मतलब है कि सुख गया है अब मैं इसे वाश कर क्याती हूं फिर आपको रिजल्ट दिखाती हूं अब मैं अपना हैंड वाश करके आई हूं और आप देख सकते हैं कितना ग्लो कर रहा है पहले तो मैं इसे नैपकिन साफ कर लेती हूं गीला है पहले से इसमें बहुत ज़्यादा फरगा गया है मेरा हाथ बहुत वाइट हो गया है अब हम इसमें मैं एलोवीरा जेल लगा रही हूं अगर आपके पास कोई भी मॉश्चे राइजर अपला है तो आप उसे अपला कर सकते हैं आप इसे एसे ही मत छोड़िये मॉश्चे राइजर जरू लगाईएगा ताकि हमारे जो पोस ओपिन है वो प्लोस हो जाए आप देख सकते हैं मेरे दोनों हाथों में कितना फरब पर गया है यह जो मैंने इस पे पेस्ट लगाया था इस क्रब किया था और यह है कि जो मैंने अब इसके उपर कुछ भी नहीं लगाया है मेरे दोनों हाथों में बहुत फरब हो गया है बहुत शाइन आ गई मेरे हाथों में बस आप भी इसे घर पे जरू टाय किजिए अगर आपको मेरा वीडियो पसना है तो प्लीज प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए आज के वीडिय मिलते हमें नेक्स वीडियो में ठैंक यू